हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. I am Sandeep, welcome to CSC circle. तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे UPPCS 2020 test series और ये ध्येय IAS की टेस्ट सीरीज है। टेस्ट नंबर फाइव ये इन्वायरमेंट का टेस्ट है और ये टेस्ट नंबर फाइव का सिक्स पार्ट है। इसके फाइव पार्ट हमने डिस्कस कर लिए हैं। अगर आप लोगों ने नहीं देखे हैं तो मैंने उनकी प्लेलिस्ट बना दी है, आप वहाँ यूट्यूब चैनल पर जाके वहाँ प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं, ठीक है। और वो क्वेश्चन देख लें तभी इसको देखें तो उससे क्या होगा, थोड़ी सी कनेक्टिविटी बन जाएगी, क्योंकि इन्वायरमेंट के क्वेश्चन थोड़ा सा इंटरकनेक्टेड रहते हैं, ठीक है। तो आप वहाँ से जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं वन ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन नंबर पे। तो इसमें कहा गया है निम्नलिखित किस समूह के जीवों को डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने में महत्व होता है। तो ए ऑप्शन है लाइकेन, बी है प्रोटोजोआ, सी है साइनो साइनो जीवाणु और डी है डाइटम। तो ये ऑप्शन डी सही है। ये जो डाइटम होते हैं इसी डाइटम समूह के जीवों को डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने में महत्वपूर्ण है, ठीक है, महत्व है इनका। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया है कि ग्रीन ईयर रोग निम्नलिखित में से किस फसल का प्रमुख रोग है। तो फर्स्ट है आलू, बी है गेहूं, सी है मूंगफली और डी है बाजरा। तो इसका ऑप्शन डी सही है, बाजरा इसी में लगता है। और इसमें होता क्या है कि जो जो बाजरे की बाली होती है उसमें दाने नहीं बनते, वो केवल हरी हरी बन के रह जाती है, ठीक है। इसीलिए इसे ग्रीन ईयर रोग कहते हैं और इसे डाउनी मिल्ड्यू भी कहते हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट पे। इसमें कहा गया निम्नलिखित पर विचार करना है। तो फर्स्ट है जीवाणु, कवक, विषाणु। तो नीचे बताया गया है कि पारितंत्र में खाद्य श्रृंखलाओं के संदर्भ में कौन अपघटक कहलाते हैं, तो मतलब डिकम्पोजर कहलाते हैं, ये बताना है। तो इसमें ये वायरस नहीं होता, जीवाणु और कवक होते हैं। तो एक और दो हमारे सही हो गए, ठीक है। तो इसका ऑप्शन बी सही हो गया, एक और दो सही है हमारे, ठीक है। चलते नेक्स्ट पे। इसमें निम्नलिखित वन्य जीव अभ्यारण्यों में से कौन सा एक सफ़ेद भालू के संरक्षण के लिए जाना जाता है, तो ये बताना है। फर्स्ट है जलदापारा, सेकेंड है घटप्रभा, बी है सी है दचिग्राम और डी है मरीना पार्क। तो सी ऑप्शन सही है, ये दचिग्राम है, यही सफ़ेद भालू पाए जाते हैं और इन्हीं के लिए संरक्षण का अभ्यारण्य है दचिग्राम और ये जम्मू कश्मीर में आपको पड़ता है, ठीक है। चलते नेक्स्ट में। पैलामिनी पैलामिनिशियस पैलामिनियस पैलामिनियस को साधारण रूप में बुलाया जाता है। तो फर्स्ट है बिच्छू के रूप में, बी है मच्छर के रूप में, सी है गोजर के रूप में और डी है सांप के रूप में। तो इसका ऑप्शन ए सही है, जो बिच्छू होता है इसी का ये साइंटिफिक नेम होता है, मतलब वैज्ञानिक नेम होता है पैलामिनियस, ठीक है। तो इसको आप याद रख सकते हैं। चलते नेक्स्ट में। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है जल, ऊर्जा, स्वास्थ्य, कृषि, जैव विविधता। तो इसमें बताना है कि कौन उपरोक्त में से धारणीय विकास के अंतर्गत शामिल किए गए हैं? तो ये जो हमारे जो सारे ऑप्शन हैं, जल, स्वास्थ्य, जैव विविधता, ऊर्जा और कृषि, ये सब धारणीय विकास के अंतर्गत शामिल किए गए हैं। तो उपरोक्त सभी सही है, हमारा डी ऑप्शन सही है। और ये धारणीय विकास है क्या कि जो ये हमारे लक्ष्य हैं, सत्रह गोल हैं इसमें, जो 2015 में इनका लक्ष्य रखा गया था, 2030 तक इनको पूरा करना है, ठीक है। इसमें टोटल सत्रह गोल हैं, सत्रह गोलों के अंतर्गत ये पांच और आते हैं, ये मतलब पांच उसी के अंतर्गत हैं, ठीक है। तो उनको ध्यान रखिए आप लोग। चलते नेक्स्ट में। इसमें कहा गया है कि डाउनी विधि का प्रयोग निम्नलिखित में से किस धातु का बड़े पैमाने पर निर्माण में किया जाता है? तो फर्स्ट है सीसा, पारा, सी है सोडियम और डी है टीन। तो इसका ऑप्शन जो है सी सही है, जो सोडियम होता है इसी का उपयोग किया जाता है बड़े पैमाने पर ये डाउनी विधि डाउनी विधि से बनाने में, ठीक है। तो चलते नेक्स्ट में। इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक फलों की खेती से संबंधित है? तो फर्स्ट है एग्रोनॉमी, बी है पेमोलॉजी, सी है हॉर्टिकल्चर, डी है ओलेरीकल्चर। तो बी ऑप्शन सही है इसका, जो पेमोलॉजी है इसी को फलों की खेती के नाम से जानते हैं। एग्री एग्रो एग्रोनॉमी की बात करें तो कृषि विज्ञान जो होती है उसके अंतर्गत आता है, जिसमें फसलों की और उनकी कर्षण क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। हॉर्टिकल्चर में होता है कि जो उद्यान विज्ञान होती है, उद्यान की फसलें होती उनका अध्ययन किया जाता है। ओलेरीकल्चर है, इसमें सब्जियों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है, वेजिटेबल्स। तो इनको ध्यान रखिए आप लोग, क्योंकि कोई ना कोई पूछ लिया जाता है इसमें से। चलते नेक्स्ट पे। नेक्स्ट में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन स्थित है, कहाँ स्थित है ये बताना है। तो फर्स्ट है कि नई दिल्ली, हैदराबाद, नागपुर या फरीदाबाद। तो इसका ऑप्शन बी सही है, जो हैदराबाद है यही है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन, ठीक है। तो इसको याद रखिए आप। निम्नलिखित में से कौन सा एक अप केंद्रीय बल के सिद्धांत पर कार्य नहीं करता ये बताना है, मतलब सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पे काम नहीं करता है, तो ये बताना। फर्स्ट है वॉशिंग मशीन, बी ऑप्शन है आपका डाई क्लीनर ड्राई क्लीनर और ड्राई क्लीनर, और सी ऑप्शन है दूध से क्रीम निकालने की मशीन, डी है वृत्ताकार पथ पर गाड़ी के अंदर की ओर लगने वाला बल। तो इसमें ये सही नहीं है, ये डी नहीं सही है, क्योंकि जो अभिकेंद्रीय बल होता है ये अभिकेंद्रीय जो बाहर की तरफ लगता है, लेकिन जो जो ये गाड़ी पर अंदर की ओर लगने वाला है इसे अभिकेंद्रीय कहते हैं, ठीक है। और ये पूछा गया है इसमें अपकेंद्रीय पूछा गया, तो ये वॉशिंग मशीन में इसमें भी अपकेंद्रीय लगता है, क्योंकि जो वॉशिंग मशीन है तो बाहर की तरफ फोर्स लगाती है, जैसे वृत्ताकार पथ है तो इसमें बाहर की फोर्स लगाती है बाहर की तरफ, ठीक है। और ये आपका ड्राई ड्राई क्लीनर भी बाहर की तरफ ही फोर्स लगाता है, और ये दूध की क्रीम जो निकलती इससे भी बाहर की तरफ ही फोर्स लगता है। लेकिन जो ये वृत्ताकार पथ पर गाड़ी चल रही होती है ये अंदर की तरफ फोर्स लगाती है, ठीक है, सेंटर की तरफ, ठीक है। तो ये डी ऑप्शन हमारा इसमें सही हो गया। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन है।
मिलन दो मिलन ट्वेंटी ट्वेंटी है एक, मतलब ए ऑप्शन है वायु सैन्य अभ्यास है, नौसैन्य अभ्यास है, सी है हथियारों की प्रदर्शनी है, डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका बी ऑप्शन सही है, नौसैन्य अभ्यास है और ये भारत द्वारा आयोजित किया जाता है नौसैन्य अभ्यास, ठीक है। और इसकी शुरुआत की गई थी उन्नीस सौ पंचानबे में। ये करता क्या है कि मतलब जो मित्र देश होते हैं उनके साथ ये नौसैनिक अभ्यास करता है ताकि उनसे जो है सैन्य क्षमताओं में और वृद्धि की जा सके, ठीक है। इसीलिए ये होता है, ये बहुराष्ट्रीय नौसैन्य अभ्यास होता है। तो ये चीज़ है, ठीक है। चलते नेक्स्ट पे। इसमें है अप्रैल 2020 में ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया गया। तो फर्स्ट है ए ऑप्शन है उत्तर प्रदेश में, बी है दिल्ली में, सी है जम्मू कश्मीर में और डी है गुजरात में। तो इसका सी ऑप्शन सही है, ये जम्मू कश्मीर में की गई है क्योंकि जो ये नवगठित केंद्र शासित प्रदेश है जो लद्दाख और जम्मू कश्मीर को बनाया गया है, उसी में निवेश को मतलब आमंत्रित करते करने के लिए कि ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ निवेश हो ताकि उसका जम्मू कश्मीर का डेवलपमेंट हो सके, इसीलिए वहाँ ये समिट की गई है 2020 की, ठीक है। चलते नेक्स्ट में, निम्नलिखित में से किन्हें हाल ही में डैन डेविल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो फर्स्ट है गीता सेन, बी है अंजुम मोदी और सी है अपर्णा जयशंकर, डी है सोनी वैश्य। तो ए ऑप्शन सही है, ये गीता सेन है, इन्हीं को डैन डेविल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये जो है हमारे जो भारत की एक नारीवादी विद्वान कार्यकर्ता हैं, उन्हीं को ये दिया गया है उनकी नारीवादी उत्थान के लिए। और ये दिया किस किसने है? तो ये तेल अवीव जो इजराइल की पहले जो इजराइल की राजधानी थी उसी का जो तेल अवीव विश्वविद्यालय है उसी द्वारा प्रदान किया गया है, ठीक है। तो इसको याद रखिए। और अब तो इजराइल की वो नई कैपिटल घोषित कर दी गई है जिसका यूएसए ने भी सपोर्ट किया है, हालांकि अभी बहुत उसको ऑथेंटिक नहीं माना जा रहा है। जो पैलेस्तीन है उसी के बारे में, पैलेस्तीन का जो है जेरूसलम वो विवादित क्षेत्र है, तो उसी को उसको याद रखिए आप लोग, वो भी थोड़ा न्यूज़ में रहता है तो शायद पूछ लिया जाए, ठीक है। तो ये नेक्स्ट है कि फरवरी 2020 में भारत किस देश के मध्य अजय वॉरियर संयुक्त सैन्य अभ्यास का किया? मतलब अजय वॉरियर है जो किसके साथ संयुक्त सैन्य अभ्यास किया है इंडिया ने। तो फर्स्ट है म्यांमार, बी है यूनाइटेड किंगडम, सी है यूएसए और डी है ब्राज़ील। तो इसका बी ऑप्शन सही है, यूनाइटेड किंगडम के साथ, मतलब यूएसए के साथ, मतलब ब्रिटेन जो है यूके है ना, उसके साथ किया है। इंडिया और यूके का ये संयुक्त सैन्य अभ्यास था और ये आयोजित हुआ है यूनाइटेड किंगडम में ही। और ये मतलब इसका मुख्य उद्देश्य था जो आतंकवादी संगठन है उन्हीं को मतलब उन्हीं के खिलाफ ये उन्हीं का विरोध करने के लिए ये था कि उन कितना और इसे दृढ़ बनाया जाए, कितना और मजबूत बनाया जाए ताकि जो आतंकवादी विरोधी संगठन है इनको ख़त्म किया जा सके, उन्हीं के बारे में है ये, ठीक है, बात करता है।
नेक्स्ट है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन एक प्रमुख समस्या पर फोकस करते हुए बिमस्टेक देशों के सम्मेलन का आयोजन हाल ही में नई दिल्ली में किया गया? तो फर्स्ट है नशीली दवाओं के प्रभाव के लिए, बी है कोरोना वायरस से निपटने के हेतु प्रभावी नीति के लिए, सी है आतंकवाद के लिए, उपरोक्त सभी। तो इसका ए ऑप्शन सही है, जो नशीली दवाओं का प्रभाव बहुत ज़्यादा बढ़ रहा था इसीलिए ये दिल्ली में आयोजित किया गया था, उसी को रोकने के लिए, ठीक है, उसी पे फोकस बेस्ड था पूरा इसका। चलते नेक्स्ट पे। इंटरनेट पर लैंगिक असमानता को कम करने हेतु तो हाल ही में social media platform we think digital अभियान की शुरुआत की गई। तो फर्स्ट है ट्विटर के द्वारा, बी है फे, Facebook के द्वारा, सी है टिंडर के द्वारा और डी है इंस्टाग्राम के द्वारा। तो इसका बी ऑप्शन सही है, जो Facebook है इसके द्वारा ये जो लैंगिक असमानता है इसको कम करने के लिए वी थिंक डिजिटल अभियान शुरू किया गया था, ठीक है। चलते नेक्स्ट। ई गवर्नेंस पर तेईसवें राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन हाल ही में कहाँ संपन्न हुआ? तो ये है ऑप्शन ए सिक्किम, बी है शिलांग, डी है सी है ऑप्शन मुंबई और डी है हैदराबाद। तो इसका सी ऑप्शन सही है, ये मुंबई में आयोजित किया गया है। और ये करता क्या है कि जो ये ई गवर्नेंस है, जो डिजिटल की बात करता है, जो प्रशासन में जो डिजिटलीकरण की जो प्रक्रिया इस समय चल रही है उसी पे फोकस देता है ये, कि मतलब प्रशासन में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें डिजिटल की जाएँ, ठीक है, उन्हीं पे फोकस करता है, ठीक। चलते नेक्स्ट पे। निम्नलिखित में से किस देश ने हाल ही में भारत को पराजित करके आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2020 जीता है? तो फर्स्ट ए है ऑस्ट्रेलिया, बी है इंग्लैंड, सी है बांग्लादेश, डी है केन्या। तो ऑप्शन सी सही है हमारा, जो बांग्लादेश है इसी ने जीता है। और इसका आयोजन जो हुआ था तो दक्षिण अफ्रीका में हुआ था, साउथ अफ्रीका में, और ये इसने तीन विकेट से हराकर जो है इंडिया से बांग्लादेश ने इसको जीता है अंडर नाइनटीन क्रिकेट विश्व कप, ठीक है। न्यूज़ में बहुत ज़्यादा रहा था क्योंकि इस बार हारा है, वैसे तो इंडिया जनरली जीत ही जाता था, तो इसको आप लोग कहीं नोट कर लें तो ज़्यादा बेटर है, या तो दो तीन बार वीडियो देख लीजिएगा तो इसमें कोई भूलने वाली बात है नहीं वैसे ज़्यादा, ठीक है, तो उसे आप याद रख सकते हैं, ठीक है। चलते नेक्स्ट में। पूर्वोत्तर के किस राज्य द्वारा पर्यटन को बढ़ावा देने तथा पक्षियों के संरक्षण हेतु हाल ही में हॉर्नबिल उत्सव का आयोजन किया गया? तो फर्स्ट ए है मेघालय, बी है त्रिपुरा, सी है मणिपुर और डी है अरुणाचल प्रदेश। तो इसका बी ऑप्शन सही है, जो त्रिपुरा, त्रिपुरा ने जो है पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए तथा पक्षियों के संरक्षण के लिए ये हॉर्नबिल उत्सव उत्सव मनाया जाता है, ठीक है, मनाया, अभी आयोजन इसका किया गया था। चलते नेक्स्ट पे। हाल ही में जारी अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020 में भारत को कौन से स्थान प्राप्त हुआ है? तो ऑप्शन ए है छब्बीसवां, ऑप्शन बी है चालीसवां, सी है चौवालीसवां, डी है छप्पनवां। तो बी ऑप्शन सही है इसका, जो इसका स्थान है चालीसवां स्थान इसको प्राप्त हुआ है, अभी जारी किया गया था। और इसमें अगर बात करें कि इसमें कितने टोटल कंट्री हैं तो इसमें 153 कंट्री होते हैं टोटल।
ठीक है। और ये जो इसमें फर्स्ट स्थान अमेरिका का आया है, यूएसए, ठीक है। और ये जारी करने की बात करते हैं तो ये US chamber of commerce and इसके साथ साथ मिलकर ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर दोनों मिलकर जारी करते हैं इसको, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट में। समुद्री सहयोग को बढ़ावा देने हेतु चौथे पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये बताना है कहाँ किया गया। तो फर्स्ट है भुवनेश्वर में, बी है मैंगलोर में, सी है विशाखापट्टनम में और डी है चेन्नई में। तो इसका डी ऑप्शन है क्योंकि जो एशिया का समुद्री है तो ये वैसे भी कोस्टल एरिया पे ही होगा, तो लेकिन कोस्टल एरिया सारे हैं तो ये चेन्नई में किया गया है, ठीक है। तो इसका याद रखिए, ये समुद्री जो क्षेत्रों में है उसके बारे में उसको सहयोग को बढ़ावा के लिए बात करता है कि मैत्री संबंध बने रहें सबसे। चलते नेक्स्ट में। समुद्र तटों के आसपास निर्माण कार्य को विनियमित मतलब रेगुलेट करने के लिए पर्यावरण वन परिवर्तन मंत्रालय द्वारा हाल ही में कितने समुद्र तटों को चयनित किया गया? तो ऑप्शन ए है दस, बारह, तेरह, चौदह। तो ऑप्शन सी सही, इसमें तेरह तटों को पूरा जो इंडिया है उसके जो तेरह तट हैं उन तेरह तटों को जो है चयनित किया गया है इसमें, ठीक है। इसमें दोनों तरफ के तट हैं ये, ठीक है। तो इनको ये आप ध्यान रख सकते हैं कि वहाँ डेवलपमेंट नहीं किया जा सकता है ऐसे क्षेत्र हैं, क्योंकि उससे होता क्या है कि डेवलपमेंट होता है, पोल्यूशन होता है वहाँ, मतलब बहुत ज़्यादा एक्टिविटी बढ़ जाती है तो वहाँ की जो जीव जंतु और उनकी जलवायु प्रभावित होती है, इसीलिए ये मतलब फोकस इस पर किया जा रहा है। चलते नेक्स्ट पे। हाल ही में लखनऊ में आयोजित तेईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का मुख्य विषय वस्तु थी, तो इसका बताना है। तो फिट फर्स्ट है fit youth fit India, B है एक भारत श्रेष्ठ भारत, सी है संकल्प से सिद्धि, डी है न्यू इंडिया। तो इसका ए ऑप्शन सही है। इसका जो थीम था ये था फिट यूथ फिट इंडिया, ठीक है, तेईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का ये लखनऊ में आयोजित किया गया है। चलते नेक्स्ट में। जनवरी 2020 में किसान विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये बताना है। तो इसका ऑप्शन भी सही है, बेंगलुरु में किया गया, ठीक है। इसका बेंगलुरु में किया गया था 2020 में, अभी जनवरी जनवरी में आयोजित ही की गई है ये, ठीक है। तो इसको याद रखिए आप लोग। और इसका उद्घाटन नरेंद्र मोदी ने किया था, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा। नेक्स्ट है कि किशोर बच्चों की मानसिक शारीरिक समस्याओं के निदान है तो हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा उमंग हेल्पलाइन एवं परामर्श केंद्र का शुभारंभ किया गया है? तो ऑप्शन ए है मध्य प्रदेश, बी है उड़ीसा, सी है महाराष्ट्र, डी है गुजरात। तो इसका ए ऑप्शन सही है, जो मध्य प्रदेश है, यही जो है उमंग हेल्पलाइन और परामर्श केंद्र की जो है इसने स्थापना की है, ताकि जो है मानसिक और शारीरिक समस्याओं का निदान किया जा सके, किशोर बच्चों की मानसिक और सामाजिक मतलब समस्याओं का निदान किया जा सके और उनको स्वस्थ करने में उनकी भूमिका को अदा किया जाए, ताकि बच्चे स्वस्थ होंगे तो हमारा देश स्वस्थ होगा और हमारा देश स्वस्थ होगा तो हमारा सारा पर्यावरण स्वस्थ होगा, ठीक है। तो हमने यहाँ 25 क्वेश्चन अपने पूरे कर लिए हैं और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको मिल जाए तुरंत उसका नोटिफिकेशन, ठीक है। और वीडियो देखने के लिए thank you, बने रहिए हमारे साथ। एग्ज़ाम की डेट तो आ ही गई है, अच्छे से आप पढ़ाई करते रहिए और प्रैक्टिस में करवा ही रहा हूँ। फुल टेस्ट इसका संडे को आपको मिल जाएगा, हमने पूरे कर लिए और फुल टेस्ट संडे को इसका मिल जाएगा, तो आप लोग निश्चिंत रहिए, वो मैं प्रोवाइड करा रहा हूँ। बाकी पढ़ना आपका काम है, पढ़ाना मेरा काम है। अगर कोई सजेशन हो तो वो बता सकते हैं कि कुछ अगर चेंजेस कर लाना चाहते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।